Hello guys, this is Syed yawar hasan और आज शायद मैं इस fitness industry के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो उस पर बात करना चाहता हूँ, fitness career पे बात करना चाहता हूँ। बहुत लोगों के क्वेश्चंस थे कि सर fitness career कैसे बनाएं। मैं इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को एक मैसेज देना चाहता हूँ, एक बात बताना चाहता हूँ। एक्चुअली बहुत से लोगों को लगता है कि फिटनेस में, इंडिया में जो फिटनेस है, industry है, उसमें करियर इतना ब्राइट नहीं है। मैं आपको बता दूं, हम में कोई कमी नहीं है, ना ही हमारे Education में कोई प्रॉब्लम है। आप समझना इस बात को कि बाहर के जो देश हैं, बाहर के जो ट्रेनर्स हैं, वो one one thousand, two thousand dollars charge करते हैं। Then हमारी fitness industry इतनी डाउन क्यों, यहाँ पर ट्रेनर्स की इतनी वैल्यू क्यों नहीं है? उसका सबसे पहला जो रीज़न है वो यही है कि आपको कोई बढ़ने ही नहीं देगा, आपको कोई गाइडेंस नहीं देगा, आपको कोई नहीं चाहेगा कि आप उससे ऊपर बन जाएं, बेटर बन जाएं। ये एक सच्चाई है, इसको आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। बहुत से बड़े-बड़े जिम्स हैं, वहाँ पर कम सैलरी मिलने की वजह से बहुत से लोग बिना सर्टिफिकेशन के भी जॉब कर लेते हैं कि भाई ठीक है सैलरी तो मिल रही है, और बहुत से लोग सैलरी कम देते हैं क्योंकि आपके पास सर्टिफिकेशन नहीं है। सो क्वांटिटी पे बहुत ज़्यादा बिलीव करा जाता है हमारे इंडिया में, ना कि क्वालिटी, कि हमारे पास चौदह ट्रेनर्स हैं, पंद्रह ट्रेनर्स हैं, और बहुत कम सैलरी पैकेज रहता है उनका, जिसकी वजह से वो लोग अपग्रेड ही नहीं हो पाते क्योंकि गाइडेंस नहीं है, कोई उनको आगे बढ़ाना नहीं चाह रहा इस industry में ट्रेनर्स को। सो अगर आपको इस fitness industry में अपना करियर बनाना है तो सबसे पहले आपको खुद डिसीजन लेने पड़ेंगे। आपको ल-, कोई गाइडेंस, कोई एडवाइस आप एक्सपेक्ट मत करो कि ऐसे मिलेगी, क्योंकि अगर ऐसा होता तो हमारी industry आज इत-, एक अलग मुकाम पर होती। क्योंकि ऐसा नहीं कि लोग अवेयर नहीं है फिटनेस को लेके, बिजनेस भी है इंडिया में फिटनेस का, लेकिन क्वालिटी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्वांटिटी पे बिलीव करा जाता है। सो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप एक क्वालिटी ट्रेनर कैसे बन सकते हो, अपने आप को ब्रांड कैसे बना सकते हो और अपना जो fitness career है उसको टॉप पे कैसे पहुंचा सकते हो। देखिए, सबसे पहले बात करूंगा, अगर आप fitness industry को देखते हैं तो बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर्स हैं, उसमें बहुत ज़्यादा अलग-अलग ऑप्शंस हैं। फिटनेस मॉडल एक ऑप्शन है, न्यूट्रिशनिस्ट जो डाइटिशियंस होते हैं ये एक अलग ऑप्शन है, आप Fitness trainer बन सकते हैं, जिम ऑनर बन सकते हैं। सो, अगर आपको फिटनेस मॉडल बनना है तो मैं इस पे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको एक सेपरेट वीडियो इस पे बना दूंगा कि जो फिटनेस मॉडल्स होते हैं उन्हें कोई क्वालिफिकेशन डिग्री की नीड नहीं होती है, उनकी फिजिक अच्छी होती है तो उनको स्पॉन्सर्स मिल जाते हैं, तो वहाँ से वो अच्छा अर्न कर सकते हैं। अगर आपको डाइटिशियन या न्यूट्रिशनिस्ट बनना है, इस ऑप्शन में जाना है, तो आप मुझे अगेन कमेंट्स में बॉक्स में बता देना, तो मैं देखूंगा। अगर ज़्यादा मैसेजेस आते हैं तो बिल्कुल मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि कहाँ से कोर्सेज कर सकते हैं, किस तरह के कोर्सेज होते हैं। फिलहाल आज हम बात करने वाले हैं Fitness trainer की, कि अगर आपको फिटनेस एज ए ट्रेनर अपना करियर स्टार्ट खोलना है और लास्ट में आपका जो ड्रीम है वो जिम खोलना है, तो क्या-क्या आपको करना पड़ेगा। सबसे पहली चीज आपको ये देखना पड़ेगा कि आप इस industry में पैसों के लिए आ रहे हैं या फिर पैशन के लिए आ रहे हैं।
पैशन के लिए आ रहे हैं तो ध्यान रखिए 12 घंटे अगर आप खड़े होकर किसी को वर्कआउट करा सकते हैं। रात को सोने के बाद सुबह आपको उठने की जल्दी इसलिए हो क्योंकि आपको अपने क्लाइंट्स को ट्रेन करना है। तो मैं आपसे एक ही चीज़ बोलूँगा, most welcome in the fitness industry. ये इंडस्ट्री आप जैसे लोगों के लिए ही। लेकिन अगर आप पैसे के लिए आना चाहते हो तो ध्यान रखिए ये बहुत लॉन्ग मैराथन है, बहुत लंबी मैराथन है। आप बोर हो जाएंगे, थक जाएंगे और आप शायद इतना अर्न नहीं कर पाएं। सो जो पैशनेट लोग हैं ना, वो पैशन को ही प्रोफेशन बनाएं। मेरी बात को ध्यान रखना, मैं पैशनेट हूं, मैंने अपनी लाइफ इसमें दी है और मैंने इसी अपने पैशन को प्रोफेशन बनाया। आप लोगों को भी यही करना है। अब आगे बढ़ते हैं। When I was in the tenth class, तब मुझे लग गया था कि मुझे इस industry में कुछ ना कुछ करना। मेरा सपना था कि मैं भी अपना जिम खोलूंगा। सो, मैंने अपनी जो एजुकेशन ली वो सब फिजिकल एजुकेशन, स्पोर्ट्स साइंस से रिलेटेड सब्जेक्ट्स में ली। सो, मैं आपसे यही बोलूँगा कि अगर आप यंग हो, अभी स्कूल में हैं और आपको लगता है कि हाँ मैंने अब सोच लिया है कि मुझे अपने में करियर बनाना है, सो आप क्या करें, इसी फील्ड में जाएं। मतलब मैं हूँ कॉमर्स का स्टूडेंट, मैंने एमबीए करा हुआ है, लेकिन साथ साथ मेरी फिजिकल एजुकेशन चलती रही साइड बाय साइड। इससे मुझे फ़ायदा ये हुआ कि जो ह्यूमन बॉडी है उसके बारे में मुझे बहुत नॉलेज थी जब मैंने सर्टिफिकेशन नहीं करे थे। सो, अगर आप बहुत यंग हैं तो मैं यही बोलूँगा कि आप सब्जेक्ट ऐसे चूज़ करें कि आपको फिजिकल ह्यूमन बॉडी के बारे में अच्छी नॉलेज हो जब तक आप डिग्री कर पाएँ, यानी कि आप ग्रेजुएट हो पाएँ। उसके बाद आपका आता है सर्टिफिकेशन। देखिए सर्टिफिकेशन तो सबको करना है, चाहे आप फिजिकल फील्ड से हैं या आप नॉन फिजिकल फील्ड से हैं। ह्यूमन बॉडी के बारे में आपको पता है या नहीं पता है, करना आपको सर्टिफिकेशन पड़ेगा, क्योंकि वहां आपको सिर्फ ह्यूमन बॉडी के बारे में पता चल रहा है जो आपने डिग्री ली है स्पोर्ट्स साइंस में, या फिर आपको जो इक्विपमेंट्स, मशीन, बॉडी बिल्डिंग और वर्कआउट से रिलेटेड जो नॉलेज मिलेगी वो आपको सर्टिफिकेशन 3 से 6 मंथ्स के बीच में मिलेगी। सो आपको सर्टिफिकेशन करना है। अब बहुत से लोग हैं जो ये बोलते हैं कि सर बहुत से लोग एक्सपीरियंस्ड हैं, उन्होंने इतने साल दिए हैं और वो बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं। मैं फिर वही बोलूँगा, देखिए एक्सपीरियंस में लगता है वक्त, 8-10 साल आपको एक्सपीरियंस में लग जाएगा। आप गलतियां करेंगे, उस गलतियों से सीखेंगे, फिर गलतियां करेंगे, उस गलतियों से सीखेंगे। मैं हमेशा एक्सपीरियंस को किसी भी सर्टिफिकेशन से ऊपर मानता हूं, लेकिन क्या आप 8-10 साल का एक्सपीरियंस लेने के बाद ये सब चीज़ें करेंगे? तो मेरी एडवाइस ये है कि सर्टिफिकेशन करने से एक फ़ायदा ये हो जाएगा कि जो गलतियां हैं, मतलब 50% 60% जो गलतियां आप करोगे विदाउट सर्टिफिकेशन, वो आप बच जाओगे, आपका टाइम बच जाएगा। दूसरी चीज, जब आप सर्टिफाइड होते हैं तो आप एक बड़े जिम में अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि क्लाइंट जो हैं आज की डेट में वो प्रेफर करते हैं कि हमें जो ट्रेनर मिले वो सर्टिफाइड मिले। आप सर्टिफाइड होंगे तो आपको सैलरी पैकेज भी ज़्यादा मिलेगा, आपको जो पर्सनल ट्रेनिंग कमीशन है वो भी ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि देखिए आपकी जो सोर्स ऑफ इनकम है वो सैलरी नहीं है जो Fitness trainer है।
आपकी सोर्स ऑफ इनकम है पर्सनल ट्रेनिंग, तो वहाँ पे जो परसेंटेज मिलता है आपको 50% जिम वालों का, 50% आपका, वो कमीशन जो है ना, वो जो, जो आपको पार्ट मिल रहा है उस अमाउंट का, वो है आपकी एक्चुअल इनकम। सो अगर आप सर्टिफाइड होंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल अलग होगा और आप जल्दी से अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं पर्सनल ट्रेनिंग में भी। अदरवाइज आपको जिम में टाइम लगेगा, लोगों को सीखने को पड़ेगा, बहुत से एक्सपीरियंस करने पड़ेंगे, तब जाके आप एक क्लाइंटेशन बना पाओगे। सो जो पहला पॉइंट था वो क्लियर हो गया कि हमें यहाँ पर 3 टू 6 मंथ्स का सर्टिफिकेशन करना है, जो बेसिक Fitness course होता है वो करना है। कहाँ से करना है? जहाँ पे आपको ट्रस्ट हो। मैं किसी एकेडमी का नाम नहीं लूंगा, ऑलमोस्ट अकेडमीज अच्छी होती हैं। बस मैं एक चीज़ आपसे बोलना चाहूँगा कि जो ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं इन कोर्सेज से थोड़ा बचें, क्योंकि देखिए जो प्रैक्टिकल आप सीखोगे वो प्रैक्टिकली रहेगा। मैं फिर वही बोलूँगा, बहुत सारी अकेडमीज अवेलेबल हैं इंडिया में जहां आपको ट्रस्ट हो, जहां आप फीस अफोर्ड कर सके, वहां से आप 6 मंथ्स का कोर्स करें। यहां आपके हाथ में सर्टिफिकेट आया, वहां आप जिम ज्वाइन करा। अब बात आती है जिम कौन सा ज्वाइन करें। देखिए वो जिम ज्वाइन करें जहां से आपको सीखने को मिले, भले सैलरी थोड़ी कम हो चलेगा। ये आज का मत देखो, मैंने बोला ये लॉन्ग मैराथन है, फ्यूचर में आपको हेल्प करेगी। बहुत से लोग क्या करते हैं, नियर बाय देख लेते हैं, पेट्रोल बच रहा है इसी जिम में कर लेते हैं, कुछ पैसे मिल रहे हैं, कुछ पीटी मिल रही है। आप ध्यान रखें लॉन्ग नहीं चल पाएंगे। आप ऐसा जिम देखें जहां पे क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा हों। दूसरी चीज़, आपको वहां पे सीनियर्स मिले, सीखने को मिले, वेल एक्सपीरियंस लोग मिले आपको, जो आपको सर्टिफिकेशन के साथ साथ एक्सपीरियंस दे पाएँ। तो स्टार्टिंग में अगर सैलरी कम हो तो चलेगी, लेकिन धीरे धीरे आप अपग्रेड करोगे, अपनी नॉलेज को अपग्रेड कर पाओगे। और एक ऐसी गलती जो मेजॉरिटी लोग करते हैं, मैं आप लोगों को बताऊंगा, वो आप ना करें। बहुत बार ऐसा होता है कि आप जिम में वर्कआउट करा रहे होते हैं और आपको कोई ऐसा इन्वेस्टर मिल जाता है और आपने बहुत ही स्टार्टिंग इनिशियली आपको कोई जानता नहीं है और आपने अपना जिम स्टार्ट कर दिया। देखो बाकी का तो पता नहीं, मैं आपको इंडिया में बता देता हूं कि हमारे हिंदुस्तान में लोग जिम को जिम के नाम से नहीं जानते, उस जिम के अंदर जो ऑनर हैं, जो ट्रेनर हैं, जो एक्सपर्ट हैं, उनके नाम से जानते हैं। मतलब कोई भी ऐसा बंदा नहीं बोलेगा जो किसी ब्रांड में जाता हो, नहीं हम फला फला के जिम में जाते हैं। ये कल्चर है हमारे इंडिया का जिसको हम चेंज नहीं कर सकते। यानी कि आपको अपने आप को ही ब्रांड बनाना है अगर आप एक सक्सेसफुल जिम FitnessTrainer और जिम ऑनर बनना चाहते हैं। सो एक गलती ना करें कि जिम जितनी जल्दी खोले। बहुत से लोग जिम खोल लेते हैं बंद हो जाते हैं। आपने सुना है कि कितने जिम रोज खुलते हैं, जितने जिम रोज बंद होते हैं। उसका एक ही रीजन है, आपको कोई जानता नहीं है और आपने जिम ओपन कर दिया है, वहां पर आपके एक्सपेंसेस बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाते हैं, रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है एंड ऑल, एंड वहां पर आप कहीं ना कहीं लाइबिलिटीज में चले जाते हैं। मैं आपसे फिर वही बोलूंगा, चाहे इन्वेस्टर मिले चाहे आपके पास पैसा हो, लेकिन कम से कम साल डेढ़ साल जिस जगह पे आप काम कर रहे हैं वहां करते रहें, एक्सपीरियंस लें, क्लाइंटेशन बनाएं, लोगों से बात करें, अपना एक नाम बनाएं industry में, और उसके बाद अगर आप ओपन करते हैं तो आप ध्यान रखिए ट्रस्ट में कभी लाइबिलिटीज में नहीं आएंगे। कोई भी इंसान आपसे बोलता है कि ये जो fitness industry है ये वैसी industry नहीं कि आप यहाँ पर महल खड़ा कर लोगे। मैं आपसे बोलूँगा, जब मैंने अपनी करियर स्टार्ट करा था, मुझे बहुत से लोगों ने मना करा था कि आप इस industry में नहीं जाओ। मेरी जो फैमिली है वो थोड़ी मेडिकली बिलोंग करती है और बहुत से लोग जॉब क्लास लोग हैं, लेकिन अच्छी पोस्ट पर हैं, बिजनेस में कोई नहीं है। सो, मुझे बहुत से लोगों ने मना करा था, लेकिन मैंने, मेरा पैशन था और मुझे उसी पैशन को प्रोफेशन बनाना था। सो, मैंने अपने डिसीजन खुद लिए एंड मैं आपसे आज खुद बोलता हूँ कि आज ऊपर वाले के करम से जो भी मैंने करा है इस fitness industry में रहते हुए करा है, चाहे वो कुछ भी चीज़ मैंने खरीदी हो, एक एक चीज़ इस industry में रहते हुए खरीदी है। सो, ऐसा नहीं है कि आप इस industry से अर्न नहीं कर सकते हो, बस आपको सही गाइडेंस और सही वे चाहिए। ये एक मैराथन है, मुझे यहाँ पहुँचने में आठ नौ साल लग गए, बहुत एक लंबा टाइम पीरियड मैंने इस बिज़नेस में उतारा, तब जाके मैं आज यहाँ पर पहुँच सका हूँ। जब मैंने इनिशियली ट्रेनिंग स्टार्ट करी थी तब मेरी सैलरी सिर्फ ढाई हज़ार रुपये थी। जब मैंने फर्स्ट अपनी जॉब स्टार्ट करी थी Fitness trainer की, ढाई हज़ार रुपये। बट जब मैंने वो ढाई हज़ार में अर्न करा था तब मैंने एक चीज़ समझ ली थी, अगर मुझे Education मिल गई तो मैं बहुत कुछ कर जाऊंगा। इसलिए मैंने देर नहीं करी और अपनी Education ली। और फिर धीरे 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 मैंने कहा ना, ये एक लॉन्ग मैराथन है, धीरे धीरे करके आज मैं यहाँ पर आया हूँ कि लोग इस जिम को, इस एफएमसी को एफएमसी के नाम से नहीं, सैयद yawar hasan के नाम से जानते हैं। और यही मैं आप लोगों के लिए कहना चाहता हूँ कि अगर आप इस industry में जितना भी नाम कमाना चाहते हैं वो Education के बेस पर ही कमा सकते हैं। और फिर धीरे धीरे जैसे आपका experience बढ़ता रहेगा, आपका जो करियर है, आपकी जो सक्सेस है, उसकी हाइट भी उसी तरीके से बढ़ती रहेगी। तो एट लास्ट मैं आप सभी से ये बोलना चाहूँगा, जो मैंने ज़िंदगी में फॉलो करा है अपनी लाइफ के अंदर, ट्रेनर एक टीचर की तरह होता है। जो भी आपके मुंह से एडवाइस निकले, आपके जो वर्ड्स हैं वो बहुत प्योर होने चाहिए। स्टेरॉइड्स को, ड्रग्स को, सप्लीमेंटेशन को बिल्कुल प्रमोट ना करें। अपने क्लाइंट्स को सच बताएं। इस fitness industry में, इस वर्कआउट साइंस में कोई शॉर्टकट नहीं है। आप जिस तरीके से वेट लॉस करते हैं, जितना टाइम लगता है उतने में ही वेट गेन में टाइम लगता है। हमारी ह्यूमन ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत टाइम लगता है। किसी को भी मिसगाइड ना करें, कोई स्टेरॉइड्स, कोई सप्लीमेंट को प्रमोट ना करें। थोड़े बहुत कमीशन के लिए हो सकता है कि आप कमा लें, लेकिन एक बार आपके क्लाइंट का आपसे ट्रस्ट खत्म हो गया, ट्रस्ट मी, वो आपके दस क्लाइंट को ख़राब करेगा। इसलिए जेन्युइन रहें। एक टीचर हैं आप, एक कोच हैं आप, आपकी इज्जत है, उसको वैसे बना के रखें। ये सप्लीमेंटेशन के छोटे मोटे कमीशन के चक्कर में आप अपना बड़ा लॉस ना करें, किसी को भी रिकमेंड ना करें। कोई स्टेरॉइड्स, कोई ड्रग्स, किसी की तरह का ट्रांसफॉर्मेशन इसके थ्रू ना करें। आज पूरे माहौल हिंदुस्तान का सिर्फ ड्रग्स सप्लीमेंट, ड्रग्स सप्लीमेंट पर इतना मिसगाइड हो चुका है कि लोग भरोसा नहीं करते।
और उसके रीज़न हम लोग ही हैं, क्योंकि हम लोग सच नहीं बताते। अगर आप क्लाइंट्स को बताएंगे कि ट्रांसफॉर्मेशन डेढ़ दो साल से पहले नहीं होता है, कोई शॉर्टकट नहीं है थ्री मंथ्स का मैजिक ट्रांसफॉर्मेशन का, तो हो सकता है उसको सुनने में थोड़ा अजीब लगे, लेकिन वो ट्रस्ट करेगा क्योंकि आपने उससे सच बोला है और वो आप ही के पास आएगा और किसी के पास नहीं जाएगा। I think so ये फिटनेस की जो वीडियो थी, करियर की वीडियो, ये थोड़ी डिफरेंट थी, एक मोटिवेशन वीडियो समझ लो इसको यार, Education के साथ साथ। लेकिन मैं आपसे यही बोलूँगा कि आप लोग सच बोलें, आप कामयाब होंगे और बहुत अच्छे लेवल पे अपने इस fitness career को लेकर जाएंगे। एंड एक लास्ट चीज़ आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि आप लोग इस सोशल प्लेटफॉर्म का यूज़ करें। अगर आप ऑलरेडी सर्टिफाइड ट्रेनर हैं, आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, तो फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करा करें। अगर आप ऑनेस्ट बातें करेंगे, बहुत ऑडियंस कम मिलेगी आपको, मैं जानता हूं अच्छी बात को सुनने के लिए कम ऑडियंस मिलेगी। Shortcut three days six pack abs, two days one inch bicep वाली ऑडियंस ज़्यादा है, लेकिन ट्रस्ट मेरी जो भी आपको ऑडियंस मिलेगी वो परमानेंट ऑडियंस हो जाएगी आपकी। सो, अपने सोशल प्लेटफॉर्म को आज से यूज़ करें। अगर आप ऑलरेडी सर्टिफाइड ट्रेनर हैं, कहीं काम कर रहे हैं, लेकिन आप ग्रोथ चाहते हैं, अपनी नॉलेज शेयर करें। नॉलेज बांटने से बढ़ती है। ऑनेस्ट रहें और कोई भी ज़रूरत, किसी तरह का क्वेश्चन जो मैं बताने में शायद मैं रह गया हूं, अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में आ, लिख देना, मैं आपको उसका रिप्लाई कर दूंगा। कोई भी नीड पड़े, I am always there. Thank you so much.